CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे थे class 6 Maths का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है knowing our numbers. पिछली वीडियो में हमने ये topic stand in proper order ये देख लिया था। आज इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, ये जो आपका Try These है, इसको हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके पेज नंबर 5 पे दिया हुआ है। तो पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ऊपर एक आई बटन बनकर आ रहा है, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। वो वीडियो आप देखोगे, उसको आपने पढ़ा होगा, तभी आज की वीडियो आपके काम की हो पाएगी। यहाँ पर समझ पाओगे, क्वेश्चंस कर पाओगे। इसमें पहला क्वेश्चन है arrange the following numbers in ascending order. तो असेंडिंग ऑर्डर में आपको लिखना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब ये है कि सबसे पहले सबसे छोटा, उसके बाद उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और फिर सबसे बड़ा, इस ऑर्डर में लिखना है आपको नंबर्स। तो ए वाला पार्ट देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, याद करो पहली वीडियो मैंने आपको कुछ रूल्स सिखाए थे कि जिस नंबर में सबसे ज़्यादा डिजिट होंगी वो सबसे बड़ा होगा और जिस नंबर में सबसे कम डिजिट्स होंगी वो सबसे छोटा नंबर होगा। तो हमको असेंडिंग ऑर्डर में सबसे छोटे नंबर की तलाश होती है। तो सबसे कम डिजिट किसकी है? यहाँ पर 3 डिजिट है, यहाँ पर 4 डिजिट है, यहाँ 4 डिजिट है और यहाँ 3 डिजिट है। तो ये 3 डिजिट और ये 3 डिजिट, इसका मतलब इन दोनों में से ही कोई नंबर होगा जो सबसे छोटा होगा। अगर डिजिट्स बराबर आ जाती हैं तो हम क्या करते हैं, सबसे लेफ्ट साइड वाला जो डिजिट है उसको कंपेयर करते हैं। यहाँ पर 8 है और यहाँ 5 है, छोटा कौन है? आप कहोगे 5 है, इसका मतलब ये नंबर सबसे छोटा होगा। तो सबसे पहले हम ये नंबर लिख लेंगे 571। इसके बाद आपका ये 847 आ जाएगा, ठीक है, 847 आ गया। अब ये दो नंबर तो हमने लिख लिए। अब 4 डिजिट नंबर्स की हम बात कर लेते हैं। तो 9754 8320, ये दोनों ही 4 डिजिट नंबर हैं। तो हम लेफ्ट साइड वाला जो डिजिट है उसको कंपेयर करेंगे। यहाँ 9 है और यहाँ 8 है, हमको तो भैया छोटा चाहिए। तो 9 और 8 में कौन छोटा है? आप कहोगे 8, तो इसका मतलब ये जो नंबर है ये सबसे छोटा है, 8320, यानी इन दोनों की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये भी इस्तेमाल हो गया। लास्ट में कौन सा डिजिट बच, नंबर हमारा बचा 9754, ये हमारा असेंडिंग ऑर्डर आ गया, यानी छोटे से बड़े की तरफ हम नंबर लिख रहे हैं। सबसे पहले सबसे छोटा, उसके बाद जो सबसे छोटा है, फिर उसके बाद सबसे छोटा है, इस तरह से करते हुए लिख रहे हैं। बी वाले पार्ट की बात कर लेते हैं। पहले नंबर ऑफ डिजिट्स काउंट कर लो। यहाँ पर 4 डिजिट्स हैं और यहाँ पर कितना है हमारे 5 डिजिट्स हैं, यहाँ पर हमारे 5 डिजिट्स हैं और यहाँ पर 5 डिजिट्स हैं। तो जिसकी नंबर ऑफ डिजिट सबसे कम है वो सबसे छोटा है, यानी हमारा 9801 ये सबसे छोटा है। अब कौन सा आ जाएगा, ये तो इस्तेमाल हो गया हमारा। अब बाकी तीनों के अंदर 5 5 डिजिट्स हैं, तो सबसे लेफ्ट साइड वाले डिजिट को हम कंपेयर करेंगे। यहाँ 2 है, यहाँ 3 है और यहाँ 3 है। सबसे छोटा कौन सा, आप कहोगे ये वाला छोटा है, तो इसको लिख लो 25751, ये भी इस्तेमाल हो गया। अब इन दोनों में कौन छोटा होगा, देखो नंबर ऑफ डिजिट भी बराबर है 5 और 5। सबसे लेफ्ट साइड वाली जो डिजिट है वो भी सेम है 3 और 3, तो उसके बाद जो डिजिट आती है उसको कंपेयर करो, ये 6 है और ये 8 है। छोटा कौन है, असेंडिंग में हम छोटा देखते हैं, तो छोटा कौन सा है, 6 है, यानी ये जो नंबर होगा 36501 ये सबसे छोटा होगा, ये भी इस्तेमाल हो गया। लास्ट में कौन सा बचा, 38802, ये हमारा हो गया।
अब सेकंड क्वेश्चन है, आपको ये जो नंबर्स दिए हुए हैं उसको अरेंज करना है in descending order. Descending order का मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में, सबसे पहले सबसे बड़ा, उसके बाद जो उससे छोटा होगा, फिर उससे छोटा, फिर सबसे छोटा। यानी यहाँ पर हम सबसे बड़े नंबर को तलाशेंगे और लिखते जाएंगे। ए वाले पार्ट की बात कर लें तो नंबर ऑफ डिजिट्स पहले काउंट कर लो। यहाँ पर कितने डिजिट हैं, फोर है, यहाँ पर फोर है, यहाँ पर हमारे फाइव हैं और यहाँ पर फोर है। सबसे बड़ा हमको ढूंढना है, जिसकी डिजिट सबसे ज़्यादा वो सबसे बड़ा, यानी हमारा सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा, एट फाइव फोर ज़ीरो ज़ीरो। ये नंबर हमने इस्तेमाल कर लिया। अब बाकी जो हमारे तीन हैं उन सब में फोर फोर डिजिट्स हैं, तो डिजिट बराबर। अब हम कंपेयर करेंगे सबसे लेफ्ट वाला, यहाँ फाइव है, यहाँ सेवन है और यहाँ सेवन है। सबसे बड़ा कौन है, आप कहोगे सेवन, लेकिन ऐसे हमारे पास दो नंबर हैं, ये भी है और ये भी है जो कि सेवन से स्टार्ट हो रहा है, तो बराबर आ गया। तो उसके बाद वाला डिजिट देखो, ये फाइव है, यहाँ एट है यहाँ पर, तो फाइव और एट में कौन बड़ा है, आप कहोगे एट है। इसका मतलब हमारा सेवन एट सिक्स वन ये सबसे बड़ा नंबर होगा। उसके बाद हमारा ये आएगा सेवन फाइव ज़ीरो ज़ीरो, लास्ट में कौन सा बच जाएगा हमारा फाइव थाउजेंड, ये नंबर हमारा हो गया। ठीक है, बी वाला हम देख लेते हैं। नंबर ऑफ डिजिट्स आपको काउंट कर लेने हैं। ये हमारे फोर हैं, ये हमारा फाइव है और ये फाइव डिजिट्स है और ये फाइव डिजिट्स है। सबसे बड़ा हमको देखना है, तो सबसे बड़ी तो फाइव डिजिट्स हैं, लेकिन फाइव डिजिट्स के हमारे पास तीन नंबर्स हैं, इन तीनों में कौन बड़ा है, तो सबसे लेफ्ट वाला कंपेयर करो, ये फोर है, ये एट है और ये नाइन है, तो इनमें सबसे बड़ा कौन सा है, नाइन बड़ा है, यानी नाइन वाला नंबर सबसे बड़ा होगा, nine two five four seven. उसके बाद कौन सा, ये तो इस्तेमाल हो गया। फोर और एट में कौन बड़ा है, आप कहोगे एट, तो हम लिख लेंगे एट एट सेवन वन फाइव, ये हो गया। अब कौन बचा, ये बचा हमारे सामने फोर फाइव थ्री टू वन, ये भी इस्तेमाल हो गया। अब लास्ट हमारा ये डिजिट बचा, नंबर बचा, तो इसको हम लिख लेते हैं वन नाइन सेवन वन। तो ये हमने डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया, यानी सबसे बड़ा नंबर सबसे पहले है और सबसे छोटा नंबर सबसे लास्ट में है। अब यहाँ कह रहा है make ten such example of ascending and descending order and solve them. तो इस तरह से आपको टेन क्वेश्चंस और बनाने हैं जहां पर असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर आपको अरेंज करना है। तो आप खुद से कोई भी नंबर मान के आप कर सकते हो। ठीक है, आपने तरीका सीख लिया है तो आप कितने भी क्वेश्चन है, कैसे भी क्वेश्चन है, वो सारे कर ले जाओगे। ओके, तो ये वीडियो हमारी यहीं पर एंड होती है। इस चैप्टर की और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो प्ले हो रही होगी। पहले तो वीडियो को लाइक कर लो, इधर लाइक का बटन है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उस पर क्लिक करके और पे क्लिक कर दोगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। अब वीडियो के नीचे एक डाउन एरो का सिंबल होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोज़ हैं सबका लिंक आपको मिल जाएगा। Part one, part two, part three इस तरह से करके है। तो जो पार्ट वाली वीडियो आपको देखनी है उसके साथ में जो ब्लू कलर से लिंक है उस पर क्लिक करोगे तो वो वाली वीडियो प्ले होने लगेगी।
और नीचे आओगे तो यहाँ पर मैंने चैप्टर वाइज भी प्लेलिस्ट बना दी है, यानी जिस चैप्टर की आपको वीडियोस देखनी है, जैसे Chapter-1 है, इसके साथ में जो ब्लू कलर से लिंक है उस पर क्लिक करोगे तो Chapter-1 की जितनी भी वीडियोज़ हैं वो सारी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। इस तरह जिस चैप्टर का भी आपको देखना है वो यहाँ से देख सकते हो। और नीचे यहाँ पर आओगे तो आपको दूसरे सब्जेक्ट्स के भी प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से और सब्जेक्ट की वीडियोज़ आप देख सकते हो। Okay, thank you.